Bihar Daroga Bihar SI result को लेकर आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि अगले सप्ताह Bihar Police SI भर्ती परीक्षा का रिजल्ट आना मुश्किल। आप लोग जो है परीक्षा देने के बाद इंतज़ार कर रहे हैं कि आपकी रिजल्ट जो है जल्द ही जारी कर दी जाएगी, लेकिन एक बड़ी अपडेट आप लोग के लिए निकल कर आ रही है कि बिहार पुलिस में एसआई और सार्जेंट के पद पर भर्ती के लिए 26 दिसंबर को आयोजित की गई प्रारंभिक लिखित परीक्षा यानी कि पीटी की जो परीक्षा कंडक्ट हुई थी का परिणाम अब अगले सप्ताह आना मुश्किल है। पहले उम्मीद जताई जा रही थी कि Bihar police SI prelims exam का रिजल्ट जो है इसी माह के अंत में जारी कर दिया जाएगा। आप लोग जो है पहले से ये जानते हैं, पेपर में भी निकला था, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के आप लोगों को बताया भी था कि रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा। लेकिन आप लोग के लिए एक बड़ी दुखद खबर निकल कर आ रही है, बुरी खबर निकल कर आ रही है कि रिजल्ट में भी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। इसका मुख्य वजह आप देख सकते हैं। लेकिन अब नतीजा आने की आसार जो है कम लग रहा है, क्योंकि अभी परीक्षा की Answer key आना बाकी है। देख सकते हैं Answer key आना बाकी है और Answer key आने के बाद यानी कि Answer key जारी होने के बाद अभ्यर्थियों को उस पर आपत्ति दर्ज करने का भी मौका दिया जाएगा। यह प्रक्रिया में मतलब इस प्रक्रिया में कुछ दिन का और समय लगेगा। तो अब इस बार जो है Answer key जो है जारी किया जाएगा। अभ्यर्थियों के द्वारा मांग किया गया था कि बिहार दरोगा परीक्षा की Answer key जारी किया जाए ताकि अभ्यर्थी जो है अपना आंसर मिला सके और किसी प्रश्न पर आपत्ति हो तो आपत्ति भी दर्ज कर सके। इससे क्या होगा कि परीक्षा में पारदर्शिता भी बनी रहेगी, रिजल्ट को लेकर कट ऑफ का भी पता चल जाएगा। तो Answer key ज़रूर जारी होनी चाहिए। प्रत्येक एग्जाम में जो है Answer key जारी कर दिया जाता है। तो अभ्यर्थी के द्वारा मांग भी किया गया था कि Answer key जो है इसकी जारी कर दिया जाए। तो जब तक Answer key जारी नहीं होती है, आपत्ति नहीं ली जाती है, तब तक रिजल्ट जो है जारी नहीं किया जाएगा। और ये ऑफिशियल अपडेट इन लोगों को मिला है, तभी जाकर इन लोगों ने ये अपडेट छापी है हिंदुस्तान पेपर ने। तो आपकी Answer key आने के बाद यानी कि इस बार Answer key आपकी जारी होगी, उसके बाद आपसे आपत्ति लिया जाएगा और आपत्ति लेने के बाद आपकी रिजल्ट जो है जारी किया जाएगा। देख सकते हैं ऐसे में दरोगा और सार्जेंट के 2213 पदों के लिए प्रारंभिक लिखित परीक्षा के रिजल्ट के लिए अभ्यर्थियों को थोड़ा और इंतज़ार करना होगा। तो इंतज़ार अभ्यर्थी कर सकते हैं, लेकिन Answer key जारी हो ताकि पारदर्शी जो है बने रहे परीक्षा में। हालांकि फरवरी मध्य तक रिजल्ट जारी होने की उम्मीद की जा सकती है, यानी कि फरवरी के मध्य तक रिजल्ट आने की आपकी संभावना बन रही है। दरोगा के उन्नीस सौ और सार्जेंट के 215 पदों के लिए 26 दिसंबर को प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की गई थी। इसमें करीब 6 लाख अभ्यर्थी जो थे रजिस्ट्रेशन कराए थे। 30 प्रतिशत से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएंगे। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्ति के 20 गुना रिजल्ट जो है जारी किया जाएगा। सफल अभ्यर्थियों का चयन जो है किया जाएगा कोटिवार। जल्द होगी मुख्य परीक्षा। देख सकते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट जारी करने के बाद पुलिस अवर सेवा आयोग दरोगा और सार्जेंट की मुख्य परीक्षा की तैयारी में जुट जाएगा। आप लोग जो हैं तैयारी में जुट जाइए, मेंस की तैयारी करिए। जिन लोगों का अच्छा स्कोर कर रहे हैं आप लोगों को पता चल गया होगा। तो मुख्य परीक्षा का आयोजन जो है जल्द ही कर लिया जाएगा। कुल पदों के मुकाबले कम से कम 20 गुना अभ्यर्थियों का चयन जो है मुख्य परीक्षा के लिए किया जाएगा। लिहाजा अभ्यर्थियों की संख्या चौवालीस हज़ार से अधिक पहुंचेगी। तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी पीटी का रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं तो उन लोगों को भी इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि इस बार Answer key जो है जारी किया जाएगा, क्योंकि आप लोग के द्वारा मांग किया जा रहा था कि Answer key जो है जारी किया जाए ताकि क्वेश्चन का आंसर हम मिला सके, आपत्ति दर्ज कर सके। तो इस बार जो है आपकी Answer key जो है जारी होगी और इसमें थोड़ा सा समय लगेगा, यानी कि फरवरी में आपके रिजल्ट जो है जारी होगी। उसके बाद मेंस की परीक्षा होगी, तो मेंस के लिए आप जीके और मैथ पे अच्छा फोकस करें ताकि आप अच्छा स्कोर कर सकें। तो आपकी मुख्य परीक्षा इसके बाद ली जाएगी। मोटा मोटी चौवालीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थी जो है पास होंगे, बीस गुना अभ्यर्थी जो है चयनित होंगे। तो ये अपडेट है आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए। मैंने भी पहले ही अपडेट आप लोग को दिया था कि रिजल्ट जो है कब जारी होगी, Answer key के रिगार्डिंग भी मैंने अपडेट दिया था। तो ये अपडेट आप सभी अब तमाम अभ्यर्थियों के लिए निकल कर आ रही है। दोस्तों अगर आप लोग अपने चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन उसे भी दबा दें। इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।